पेनिसिलिन की खोज के बाद अनेक प्रतिजैविक बने, जैसे टेट्रासाइक्लिन, कैनामाइसिन, नियोमाइसिन, ल्यूकोमाइसिन। और इसका उपयोग जीवाणु, कवक, विषाणु या अन्य सूक्ष्म के जीवों के द्वारा जो रोग उत्पन्न होते थे उनके उपचार के लिए इन एंटीबायोटिक्स का उपयोग किया जाता था। और कुछ ऐसी बीमारियां थी जैसे कि प्लेग, काली खांसी, डिप्थीरिया, लेप्रोसी जिसको कुष्ठ रोग कहते हैं, ये ऐसे भयानक रोग हैं जिनसे संसार के लाखों लोग मरे। लेकिन जब इनके लिए एंटीबायोटिक्स प्रतिजैविक बनाई गई तो ये हमारे लिए वरदान साबित हुई। अब तक लगभग सात हज़ार से भी ज़्यादा एंटीबायोटिक्स का निर्माण हो चुका है और ज़्यादातर जो एंटीबायोटिक्स बनाई जाती हैं वह कवक से बनाई जाती हैं। तो आइए हम कुछ महत्वपूर्ण प्रतिजैविक व उसके स्रोत, जीवाणु और कवक के बारे में जानते हैं। प्रतिजैविकों के नाम, स्रोत, जीवाणु। पहला जो प्रतिजैविक है उसका नाम है ग्रामिसिडिन। जिस जीवाणु से वह प्राप्त किया जाता है वो है बैसिलस ब्रेविस। दूसरा पॉलीमिक्सिन, स्रोत बैसिलस पॉलीमिक्सा। तीसरा थायोसिलिन, स्रोत बैसिलस सीरियस। चौथा प्रोटीसिन एवं लाइकेनोफार्मिन, इसका स्रोत है बैसिलस लाइकेनोफार्मिस। पांचवा स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रिसियास। छठवां टेरामाइसिन, स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिस रैमोसस। सातवां नियोमाइसिन, स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रॉडी। आठवां ओरियोमाइसिन, स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिस ओरियोफेसियंस। नौवां क्लोरोमाइसिटिन, स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएली। दसवां यूमाइसिन, नियोसिडिन, बेसिलिन आदि। और इसका स्रोत है बैसिलस सबटाइलिस। अब हम कुछ प्रतिजैविक, उसके स्रोत और उनके कार्यों के बारे में जानते हैं। स्रोत पेनिसिलिन नोटेरम, प्रतिजैविक पेनिसिलिन। इनके कार्य ये संक्रमण विरोधी होते हैं। दूसरा पेनिसिलिन क्राइसोजिनस, प्रतिजैविक पेनिसिलिन। इनका कार्य रूमेटिक बुखार, सुराख, निमोनिया।
आदि में ये काम आते हैं। तीसरा, पेनिसिलिन ग्राइसोफल्वन, प्रतिजैविक ग्राइसियोफल्विन, कार्य कवकरोधी। चौथा, स्ट्रेप्टोमाइसिन राइमोसस, प्रतिजैविक ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, कार्य आंत्रीय व मूत्र मार्ग संक्रमण। पांचवा, स्ट्रेप्टोमाइसिन एरिथ्रिकस, प्रतिजैविक एरिथ्रोमाइसिन, कार्य निमोनिया, डिप्थीरिया, कुकर खांसी। स्रोत स्परजिलस फ्यूमिगेट्स, इसका प्रतिजैविक है फ्यूमिजिलिन, कार्य साल्मोनेला व शाइगेला जीवाणुरोधी। सातवां, क्लोरोटेट्रासाइक्लिन, प्रतिजैविक टेट्रासाइक्लिन, कार्य निमोनिया, नेत्र संक्रमण, अस्थिमज्जा शोथ। आठवां, माइक्रोमोनोस्पोरा परफ्यूरिया, प्रतिजैविक जेंटामाइसिन, कार्य ग्राम पॉजिटिव जीवाणु। स्रोत बेलिकस लाइकेनिफॉर्मिस, प्रतिजैविक बेसिट्रेसिन, कार्य लिम्फोनिमा उपदंश रोग। स्रोत स्ट्रेप्टोमाइसिन रेनिंजुएले, प्रतिजैविक क्लोरिन क्लोरेमकेनिकॉल, क्लोरोमाइसिटिन। मूत्रमार्ग में जीवाणु संक्रमण, कुकर खांसी व निमोनिया।
ये सूक्ष्म जीव का उपयोग रसायन, एंजाइम्स और अन्य जैव सक्रिय अणु के उत्पादन में भी किया जाता है। तो जैव सक्रिय अणु क्या है? जैव सक्रिय अणु वे कार्बनिक होते हैं जो औद्योगिक स्तर पर अनेक सूक्ष्म जीवों के द्वारा उत्पादित किए जाते हैं, जो हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। अब इथेनॉल का उत्पादन ईस्ट के द्वारा, सैकेरोमाइसिस सेरेविसी के द्वारा किया जाता है और ये हम जान चुके हैं। आइए हम कुछ कार्बनिक अम्ल, सूक्ष्म जीवों के द्वारा उत्पादित कार्बनिक अम्ल और उसके उपयोग के बारे में जानते हैं।
आइए जानते हैं सूक्ष्म जीवों द्वारा उत्पादित प्रमुख कार्बनिक अम्ल के बारे में। पहला कार्बनिक अम्ल है सिट्रिक अम्ल। जिस सूक्ष्म जीव से इसे प्राप्त किया जाता है वह है एस्परजिलस नाइजर। उपयोग रंगाई व परिरक्षक के रूप में। दूसरा कार्बनिक अम्ल एसिटिक अम्ल, जिसे एसिटोबैक्टर एसिटाई सूक्ष्म जीव से प्राप्त किया जाता है और इसका उपयोग सिरका बनाने में होता है। तीसरा कार्बनिक अम्ल ब्यूटारिक अम्ल, सूक्ष्मजीव क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम, इसका उपयोग खाद्य पदार्थों के परीक्षण में।
चौथा कार्बनिक अम्ल लैक्टिक अम्ल, सूक्ष्म जीव लैक्टोबैसिलस बुल्गारिस, इसका उपयोग दुग्ध प्रोटीन का स्कंदन, खाद्य संरक्षण में किया जाता है। पांचवा ऑक्सैलिक अम्ल, सूक्ष्म जीव एस्परजिलस नाइजर, इसका उपयोग लकड़ी की ब्लीच में मार्बल को चमकाने में किया जाता है। ऐसे ही सूक्ष्म जीवों के साथ कुछ एंजाइम्स बनाए जाते हैं और उनका उपयोग किया जाता है, जैसे कि लाइपेज एंजाइम। अब लाइपेज एक वसापाचक एंजाइम है, इसका उपयोग डिटर्जेंट और साबुन में इसे डाला जाता है इस लाइपेज एंजाइम को, ताकि जैसे कपड़ों में दाग लग जाते हैं उन दाग धब्बों को हटाने के लिए ये लाइपेज एंजाइम काम करता है। तो ये लाइपेज एंजाइम भी किससे प्राप्त हो रहा है? सूक्ष्म जीव से प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार से दूसरे जो एंजाइम्स है जैसे कि प्रोटीएज और पैक्टिनेज है, ये प्रोटीएज और पैक्टिनेज जो एंजाइम्स होते हैं ये कवक से प्राप्त किए जाते हैं। उस कवक का नाम है एस्परजिलस नाइजर। ये एस्परजिलस नाइजर से प्रोटीएज और पैक्टिनेज जो एंजाइम बनाए जाते हैं, इनका काम होता है फलों के रस को और अधिक साफ करने के लिए, क्योंकि फलों का जब रस बनाया जाता है तो उसके साथ-साथ कुछ और सेल वॉल आ जाती है, कुछ पार्ट उस फलों में रह जाते हैं, तो उसको और अधिक डाइजेस्ट करने के लिए इन एंजाइम्स का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एक और एंजाइम है स्ट्रेप्टोकाइनेज। अब ये स्ट्रेप्टोकाइनेज का उपयोग कहाँ पर होता है? जैसे मान लिया जाए किसी व्यक्ति को हार्ट अटैक आ जाता है, तो जब हार्ट अटैक आता है तो डॉक्टर उसे स्ट्रेप्टोकाइनेज देता है। क्यों? तो हार्ट अटैक कब आता है? जब आपकी रक्त वाहिनियों में रक्त का थक्का जम जाए, कोरोनरी आर्टरीज में जब थक्का जम जाता है, तब इस थक्के को तोड़ने के लिए डॉक्टर स्ट्रेप्टोकाइनेज देता है। अब ये जो स्ट्रेप्टोकाइनेज है ये भी कहाँ से प्राप्त हो रहा है? ये भी एक कवक से प्राप्त, एक जीवाणु से प्राप्त हो रहा है जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु। ठीक है, तो इस थक्के को तोड़ने की जो प्रोसेस होती है इसे हम थक्का स्फोटन कहते हैं या इसे क्लॉट बस्टर कहा जाता है। तो क्लॉट बस्टर के रूप में हम क्या दे रहे हैं? स्ट्रेप्टोकाइनेज दे रहे हैं। इसी प्रकार से इन सूक्ष्मजीव की सहायता से कुछ जैव सक्रिय अणु जैसे कि साइक्लोस्पोरिन ए, इनका उत्पादन किया जाता है। अब ये जो साइक्लोस्पोरिन ए है इसका उत्पादन एक कवक से किया जा रहा है और उसका नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। इस ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम कवक से साइक्लोस्पोरिन ए बनाया जा रहा है। अब ये साइक्लोस्पोरिन ए का उपयोग कहाँ होता है?
जैसे कि किसी व्यक्ति के कोई अंग खराब हो जाए, मान लिया जाए किसी व्यक्ति की किडनी खराब हो गई, तो जब कोई डोनर उसे अपनी किडनी देता है तब हम उसे अंग प्रत्यारोपण कहते हैं। तो जब अंग प्रत्यारोपण होता है तो उस रोगी व्यक्ति का शरीर जो नई किडनी लगाई जाती है उसे रिजेक्ट ना करे, उसे अस्वीकार ना करे, इसलिए क्या किया जाता है, उस रोगी व्यक्ति को प्रतिरक्षा निरोधक कारक के रूप में ये साइक्लोस्पोरिन ए जैव सक्रिय अणु दिया जाता है ताकि उसका शरीर जो है उस नई किडनी को रिजेक्ट ना करे। इसी प्रकार से हमारे शरीर में जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है, किसी व्यक्ति में जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है तो उस कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए एक रसायन स्टेनिन दिया जाता है। अब ये जो स्टेनिन है ये भी कहाँ से प्राप्त किया जा रहा है? ये स्टेनिन भी एक कवक से प्राप्त किया जा रहा है और उस कवक का नाम है मोनास्कस परप्यूटियस। तो मोनास्कस परप्यूटियस से क्या प्राप्त हो रहा है? स्टेनिन एक रसायन प्राप्त हो रहा है और इस स्टेनिन का उपयोग कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो जब रक्त, रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है तो ये स्टेनिन जो रसायन है ये काम करता है और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है। तो ऐसे ही इन सूक्ष्मजीव की सहायता से सिरका, एसीटोन, अल्कोहल और विटामिन्स का भी उत्पादन किया जाता है। अब सिरके का उत्पादन कैसे किया जाता है? तो सिरके के उत्पादन के लिए भी सूक्ष्मजीव की सहायता ली जाती है और जैसे कि सुक्रोज लिया है और सुक्रोज का किण्वन कराया जाता है, तो किण्वन कराने के लिए जो सूक्ष्मजीव की सहायता ली जाती है, जैसे कि एसिटोबैक्टर एसिटी और बेसिलस एसिटी, इसकी उपस्थिति में किण्वन कराया जाता है जिससे सिरके का निर्माण होता है। ऐसे ही एसीटोन और अल्कोहल का जो निर्माण हो रहा है उसमें भी सूक्ष्मजीव सहायता करता है और यहाँ पर जो सूक्ष्मजीव होता है उसका नाम है क्लोस्ट्रीडियम एसिटाब्यूटालिकम। और विटामिन्स का जो निर्माण हो रहा है वो भी सूक्ष्मजीव से हो रहा है, जैसे कि विटामिन बी, विटामिन बी जिसका नाम है राइबोफ्लेविन। अब ये राइबोफ्लेविन का उत्पादन कैसे हो रहा है? जब कार्बोहाइड्रेट का किण्वन कराया जाता है सूक्ष्मजीव की सहायता से, जिसका नाम है क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम। तो क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम की उपस्थिति में किण्वन होगा जिससे विटामिन बी राइबोफ्लेविन का निर्माण होगा। इस प्रकार से इन सूक्ष्म जीव की सहायता ली जाती है और औद्योगिक स्तर पर बहुत सारे उत्पाद बनाए जाते हैं जो मनुष्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं। अब हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, वाहित मल उपचार में सूक्ष्म जीव, microbes इन सीवेज ट्रीटमेंट। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वाहित मल क्या है। तो हम जानते हैं कि प्रतिदिन हमारे घरों से, शहरों से, नगरों से गंदा पानी निकलता है, व्यर्थ जल अधिक मात्रा में निकलता है और इस व्यर्थ जल का जो मुख्य घटक होता है वो होता है मलमूत्र, और इसी व्यर्थ जल को ही हम वाहित मल या सीवेज कहते हैं।
तो क्या इस वाहित मल में मलमूत्र के अलावा और कुछ नहीं होता है? इसमें मलमूत्र तो होता ही है, साथ में अधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थ भी होता है। जैसे हमारे घरों से, रसोई से, वॉशिंग मशीन का अगर यूज़ करें तो उससे, बाथरूम से, वॉश बेसिन से, सब जगह से जो भी गंदा पानी है वो नालियों के द्वारा बाहर निकलता है और ये सीवेज में उपस्थित होता है। तो कार्बनिक पदार्थ भी सीवेज में उपस्थित है, साथ ही इनमें सूक्ष्म जीव भी उपस्थित होते हैं। सूक्ष्म जीव जैसे कि ई कोलाई बैक्टीरिया है, वायरस है या अन्य सूक्ष्म जीव जो होते हैं इनमें पाए जाते हैं वाहित मल में। और ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये रोगजनक प्रकृति के होते हैं, मतलब इनके द्वारा बीमारियां फैलती हैं। तो क्या होगा अगर हम इस वाहित मल को, जो हमारे घरों से गंदा पानी निकल रहा है, अगर हम इसे सीधा नदियों में विसर्जित कर दें, सीधा नदियों में जाने देंगे तो हम जानते हैं कि अगर ये गंदा पानी नदियों में जाएगा तो नदियाँ क्या हो जाएगी, प्रदूषित हो जाएगी, गंदी हो जाएगी नदियाँ, वहाँ पर रहने वाले जो जलीय जीव हैं वो भी जीवित नहीं रह पाएंगे। तो ये जो सीवेज है, वाहित मल है, इन्हें नदी में सीधा विसर्जित नहीं किया जाता है। सबसे पहले इनका उपचार किया जाता है, उसके बाद ही नदी में विसर्जित करते हैं। तो उपचार कैसे किया जाता है, इनको सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में भेजा जाता है, उसके बाद इनका उपचार होता है। तो ये जो सीवेज होता है, वाहित मल होता है, इनका उपचार दो तरीके से होता है। पहला होता है प्राइमरी ट्रीटमेंट, जिसे हम कहते हैं प्राथमिक उपचार, और दूसरा होता है द्वितीयक उपचार या सेकेंडरी ट्रीटमेंट। तो सबसे पहले हम प्राथमिक उपचार, प्राइमरी ट्रीटमेंट के बारे में जानते हैं। तो हमको पता है कि हमारे घरों से जो पानी निकलता है, हमारे बाथरूम से, हमारे किचन से जो भी पानी निकलता है, ये पाइपलाइन के द्वारा सीवर टैंक में जाता है। सीवर टैंक में जो भी पाइप्स लगे हुए रहते हैं, वहाँ से ये पानी भेजा जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में, और वहाँ पर फिर इस वाहित मल का उपचार किया जाता है। तो प्राइमरी ट्रीटमेंट या प्राथमिक उपचार में क्या होता है, इसमें सबसे पहली स्टेप होती है फिल्ट्रेशन, जिसे हम कहते हैं निस्पंदन। तो वाहित मल को जो टैंक में भेजा जाता है उसमें फिल्टर लगे हुए रहते हैं, जाली जैसी संरचना बनी हुई रहती है। इस जाली से क्या होता है, जो भी बड़ा-बड़ा कचरा है वो वहीं पर रुक जाता है और बाकी जो बचा हुआ कचरा रहता है वो आगे दूसरे टैंक में भेजा जाता है। तो यहाँ पर आप एक संरचना देख रहे हैं जिसमें जाली बनी हुई है, ठीक है। इस जाली के द्वारा क्या होगा, वाहित मल में जो भी बड़ी-बड़ी चीज़ें हैं जैसे कि बॉटल है, कैन है, प्लास्टिक है, ये वहीं पर रुक जाएंगे। बाकी जो वाहित मल है वो बहकर आगे निकल जाएगा और वो जाता है ग्रिड चैम्बर में। ग्रिड चैम्बर में क्या होता है कि वाहित मल में उपस्थित जो भी गंदगी है, मिट्टी, कंकड़, पत्थर है, वो इस ग्रिड चैम्बर में नीचे जमा हो जाते हैं और फिर इसे एक आउटलेट के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। अब बाकी जो बचा वाहित मल है, इसे अब आगे अवसादन के लिए, सेडिमेंटेशन के लिए आगे जो एक सेटलमेंट टैंक होती है उसमें भेजा जाता है। तो सेटलमेंट टैंक में क्या होगा, इस पानी को वहीं पर कुछ समय के लिए वाहित मल को रोक दिया जाएगा, जिससे उसमें जो बचा हुआ अपशिष्ट पदार्थ है वो नीचे जमा हो जाता है। ठीक है, तो जो नीचे जमा हो जाता है इसे हम कहते हैं प्राथमिक अवपंक या प्राइमरी स्लज। तो प्राइमरी स्लज नीचे जमा हो गया और जो ऊपर बचा हुआ पानी है इसमें क्या आ जाएगा, इसमें जो साबुन रहेगी, ऑयल, ग्रीस, ये जो तैरने वाली चीज़ें ये ऊपर रह जाती है और नीचे जो भी मल या अपशिष्ट पदार्थ है वो जो नीचे जम जाते हैं। तो नीचे जो जम जाता है, बैठ जाता है ठोस पदार्थ, उसे हम कहते हैं प्राथमिक अवपंक या प्राइमरी स्लज। ऊपर का जो पानी है जिसमें दूसरी गंदगी उपस्थित है जो तैरने वाली होती है, इसे कहा जाता है बहिस्त्राव, एफ्लुएंट। तो ये जो बहिस्त्राव है ये प्राथमिक उपचार से बना है, इसलिए हम इसे प्राथमिक बहिस्त्राव कहते हैं। अब ये जो प्राथमिक बहिस्त्राव है या एफ्लुएंट है, इसे अब द्वितीयक उपचार के लिए आगे भेजा जाता है। और हम जानते हैं कि इस वाहित मल में कुछ बैक्टीरिया और कवक भी उपस्थित होते हैं। इसके बाद इसका द्वितीयक उपचार कराया जाता है। तो प्राथमिक उपचार के बाद जो प्राथमिक बहिस्त्राव बना है उसे अब द्वितीयक उपचार के लिए वायवीय टैंक में भेजा जाता है। ये वायवीय टैंक है, मतलब इसमें वायु प्रवाहित की जाती है। साथ ही जो वाहित मल जिसे हम बहिस्त्राव कह रहे हैं, इसके अंदर में क्या-क्या उपस्थित है, इसके अंदर में सूक्ष्म जीव है जो कि जीवाणु है, कवक है, साथ ही इसमें कार्बनिक पदार्थ भी उपस्थित है। अब ये जीवाणु जो कि वायवीय जीवाणु हैं, जब इन्हें ऑक्सीजन मिलती है तो ये और अधिक वृद्धि करने लगते हैं, गुणन करने लगते हैं। साथ ही इसे भोजन के रूप में क्या मिल रहा है, कार्बनिक पदार्थ मिल रहा है। तो ये जीवाणु क्या करते हैं, इस कार्बनिक पदार्थ को अपघटित करते जाते हैं, भोजन के रूप में लेते जाते हैं, साथ ही ऑक्सीजन की मांग भी करते जाते हैं क्योंकि इन्हें ऑक्सीजन चाहिए रहता है वृद्धि करने के लिए। तो जितना कार्बनिक पदार्थ उस पानी में होगा उतने ही सूक्ष्म जीवाणु उसे अपघटित करते जाएंगे और उतनी ही मात्रा ऑक्सीजन की इन जीवाणु को लगेगी। तो क्या होता है, धीरे-धीरे ऑक्सीजन की मात्रा की ऑक्सीजन की मांग जो है इन जीवाणु के द्वारा बढ़ती जाती है। तो हम कहते हैं कि जो पानी का बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड है उसकी मात्रा बढ़ जाती है। तो ये जो जीवाणु होते हैं इसके अंदर में साथ ही कवक होते हैं, इन दोनों के मिलने से एक संरचना बनती है जिसे हम कहते हैं फ्लॉक्स या उर्णक।
तो कवक में जो तंतु होते हैं, ये तंतु इन जीवाणु के ग्रुप के बीच में आ जाते हैं और इनसे जो संरचना का निर्माण होता है उसी को हम उर्णक कहते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं उर्णक? ये ऑर्गेनिक मैटर को, कार्बनिक पदार्थ को खाते जा रहे हैं, ऑक्सीजन का यूज़ करते जा रहे हैं। तो धीरे धीरे बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड इतना बढ़ जाता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है, इसलिए बार बार इसमें हम वायु प्रवाहित करते हैं। साथ ही इस वायवीय टैंक को बीच बीच में यांत्रिक रूप से हिलाया जाता है। हिलाया इसलिए जाता है कि इसमें जो फ्लॉक्स है, जो उर्णक है, वो एक जगह जमा न रहे, ये सब तरफ पानी में घुले हुए रहे ताकि ये कार्बनिक पदार्थ को ठीक तरीके से अपघटित करें। तो हम सीधा सीधा कह सकते हैं कि जितना पानी हमारा गंदा होगा, जितना प्रदूषित होगा, उसमें उतनी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड ज़्यादा होगी। तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या है? तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड को हम ऐसे समझते हैं, मान लिया जाए एक लीटर पानी लिया, एक लीटर पानी में कुछ ऑर्गेनिक, कुछ कार्बनिक पदार्थ है, इस कार्बनिक पदार्थ को अपघटित करने के लिए उसमें कुछ सूक्ष्म जीव हैं। तो इन सूक्ष्म जीवों को कार्बनिक पदार्थ को अपघटित करने के लिए जितने ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी वो कहलाएगी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो इसलिए इस वायवीय टैंक में क्या किया जाता है, बीच-बीच में चेक किया जाता है बीओडी कितना है। तो बीओडी अगर ज़्यादा है मतलब पानी अभी भी प्रदूषित है, और धीरे-धीरे बीच-बीच में जब चेक किया जाता है तो जब बीओडी कम हो जाता है तब समझा जाता है कि जो कार्बनिक पदार्थ है वो काफ़ी हद तक अपघटित हो चुके हैं, मतलब पानी हमारा काफ़ी साफ हो चुका है। तो पानी जब साफ हो जाता है मतलब कार्बनिक पदार्थों की मात्रा कम हो जाती है, बीओडी की मात्रा भी कम हो जाती है, फिर इसे आगे उपचार के लिए भेजा जाता है। अब इसे भेजा जाता है सेटलिंग टैंक में। तो अब जो बहिस्त्राव है इसे सेटलिंग टैंक में जब लाया जाता है तो सेटलिंग टैंक है मतलब इसमें जो भी फ्लॉक्स है, उर्णक है, वो क्या हो जाते हैं, नीचे बैठ जाते हैं। अवसाद, अवसादन हो रहा है, अवसाद के रूप में ये नीचे बैठ गए हैं। तो ये जो अवसाद होता है इसे कहा जाता है सक्रिय अवयव, सक्रिय अवयव या इसे कहते हैं एक्टिव स्लज। तो एक्टिव स्लज की थोड़ी सी मात्रा, क्योंकि इसमें अभी भी एरोबिक बैक्टीरिया है, वायवीय जीवाणु है, तो इस एक्टिव स्लज की थोड़ी सी मात्रा फिर से निवेश द्रव के रूप में वायवीय टैंक में भेजी जाती है। अब इसे निवेश द्रव के रूप में वायवीय टैंक में क्यों भेज रहे हैं? जैसे कि हमने देखा था कि दही बनाने के लिए हम दूध में थोड़ा सा दही निवेश द्रव के रूप में डालते हैं, वैसे यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, सेटलिंग टैंक में जो सक्रिय अवयव है उसकी थोड़ी सी मात्रा हम वायवीय टैंक में डाल रहे हैं, क्योंकि हमें इस वायवीय जीवाणु की आवश्यकता है, हमें फिर से वाहित मल का उपचार के लिए उसकी आवश्यकता होगी, इसलिए इनको फिर से वायवीय टैंक में भेजा जाता है। अब सक्रिय अवयव जब पूरी तरीके से नीचे आ जाते हैं, सेटल हो जाते हैं, फिर इस सक्रिय अवयव को आगे एक बड़े टैंक में भेजा जाता है और ये जो बड़ा टैंक होता है इसका नाम होता है अवायवीय अवयव संपाचक, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर। क्योंकि इसमें इसका अवायवीय नाम है तो आप समझ ही गए होंगे कि इसमें जो जीवाणु उपस्थित है या इसमें जो जीवाणु वृद्धि करते हैं वो अवायवीय होते हैं, वो अवायवीय श्वसन करते हैं। तो अवायवीय श्वसन करेंगे तो जो वायवीय श्वसन करने वाले जीवाणु वो तो जीवित नहीं रह सकते। तो अवायवीय जीवाणु क्या करते हैं, इन फ्लॉक्स को डाइजेस्ट कर देते हैं, इन्हें अपघटित कर देते हैं, इन्हें इन्हें पूरी तरीके से डाइजेस्ट करके फिर इनको अपघटित करते हैं और इनसे जो गैस का निर्माण होता है वो होती है बायोगैस। तो एनारोबिक बैक्टीरिया के द्वारा, अवायवीय जीवाणु के द्वारा फ्लॉक्स को डाइजेस्ट किया गया, इसलिए इससे एक गैस का निर्माण हुआ जिसे हम बायोगैस कहते हैं। और बायोगैस में हम जानते हैं कि methane, carbon dioxide, hydrogen sulphide ये गैस होती है। तो ये जो बायोगैस बन रही है इसका यूज़ हम ऊर्जा के रूप में करते हैं। साथ ही जो बाकी चीज़ बची है, जो बाकी पानी बचा हुआ है, जो कि द्वितीयक बहिस्राव कहलाता है, क्योंकि अभी द्वितीयक उपचार चल रहा है, तो ये द्वितीयक बहिस्राव जो होता है इस पानी को फिर आगे इसका क्लोरिनेशन किया जाता है। इस पानी में जो भी बचे हुए अपशिष्ट पदार्थ है वो और अधिक ख़त्म हो जाए इसके लिए इसमें क्लोरीन डाला जाता है। तो पानी क्या होगा, पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगा। और जब पानी पूरी तरीके से साफ़ हो जाता है तो फिर इस पानी को हम नदियों में विसर्जित कर देते हैं, जिससे हमारी नदियाँ प्रदूषित नहीं होती हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा वाहित मल उपचार किया जाता है। लेकिन आ, हमारे देश में शहरीकरण के कारण क्या हो रहा है, ये वाहित मल संयंत्र पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं है। तो पर्याप्त मात्रा में वाहित मल संयंत्र उपलब्ध नहीं है, जिसके कारण क्या होता है, वाहित मल को अभी भी हम सीधा नदियों में प्रदूषित, नदियों में विसर्जित कर देते हैं, जिससे हमारी नदियाँ जो है प्रदूषित होती जा रही है और उनसे जल जन्य जो भी रोग है वो सब उत्पन्न हो रहे हैं। इसलिए इनका उपचार करना बहुत ज़रूरी है ताकि हम बीमारियों से दूर रहें और हमारी जो नदियाँ हैं वो साफ रहे। आइए बच्चों, अब हम वाहित मल संयंत्र के प्राथमिक और द्वितीयक उपचार को एक डायग्राम की सहायता से समझते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक डायग्राम बना हुआ है, ये पूरा है वाहित मल संयंत्र। अब इसमें सबसे पहले हमारे घरों से जो वाहित मल गंदगी निकलती है, नालियों से जो पानी निकलता है, वो प्राथमिक उपचार के लिए जाता है। तो प्राथमिक उपचार में हम देख रहे हैं यहाँ पर जाली जैसी जो संरचना बनी हुई है, जिसके द्वारा फिल्ट्रेशन होता है, निस्पंदन होता है, तो जो मोटा कचरा है यहीं पर रुक जाता है और बाकी का जो पानी है वो आगे ग्रिड चैम्बर में आ जाता है। ग्रिड चैम्बर में क्या होता है कि ग्रिड चैम्बर में आ जाता है, बीच में जो कम्युनेटर दिया हुआ है इसका मतलब ये है कि जो भी कचरा है इसे बारीक पीसा जाता है इसकी सहायता से।
फिर पानी ग्रिड चैम्बर में आता है। ग्रिड चैम्बर में जो भी मिट्टी पत्थर कंकड़ रहेंगे वो नीचे आ जाएँगे और उसे एक आउटलेट के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। फिर ग्रिड चैम्बर में जो ऊपर का पानी होता है उसमें तेल, साबुन ये सब चीज़ें रहती है। फिर इसे आगे भेजा जाता है सेटलिंग टैंक में। सेटलिंग टैंक में क्या होता है कि पानी में बचा हुआ अपशिष्ट पदार्थ नीचे ठोस पदार्थ के रूप में जम जाता है, जिसको हम कहते हैं अवसाद या अवसादन क्रिया कराई जाती है। और अवसादन में जो नीचे अपशिष्ट पदार्थ जम जाता है इसे कहा जाता है प्राथमिक अवपंक, और ऊपर का जो पानी है ये कहलाता है बहिस्त्राव, प्राथमिक बहिस्त्राव। फिर नीचे का जो प्राथमिक अवपंक है इसे पाइप के द्वारा बाहर ट्रीटमेंट के लिए आगे उपचार के लिए भेजा जाता है और बाहर निकाल दिया जाता है। और जो बहिस्त्राव है फिर इसे इन पाइप के द्वारा भेजा जाता है द्वितीयक उपचार के लिए। कहाँ पर जाएगा ये बहिस्त्राव? वायवीय टैंक में। तो यहाँ से यहाँ तक का हमारा प्राथमिक उपचार हो जाता है और आगे अब होता है द्वितीयक उपचार। तो वाहित मल जब वायवीय टैंक में पहुँचता है तो वायवीय टैंक में वायवीय जीवाणु होते हैं, कवक होते हैं, जिनके द्वारा फ्लॉक्स का निर्माण होता है। और ये फ्लॉक्स क्या करते हैं, कार्बनिक पदार्थ को अपघटित करते हैं, साथ ही ऑक्सीजन का उपयोग करके ये वृद्धि करते हैं। धीरे धीरे जब कार्बनिक पदार्थ की मात्रा कम हो जाती है तो पानी का जो बीओडी होता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ये भी कम हो जाती है और फिर पानी को आगे भेजा जाता है किसमें, सेटलिंग टैंक में। तो ये वायवीय टैंक में आप देख रहे हैं नीचे में एक एयर कंप्रेसर बना हुआ है, मतलब इसके द्वारा इसमें हवा भेज रहे हैं, ठीक है। तो अब पानी कहाँ चला गया, सेटलिंग टैंक में। तो सेटलिंग टैंक में ये जो फ्लॉक्स होते हैं ये नीचे जम जाते हैं और नीचे जमने के बाद ये फ्लॉक्स का जो बाकी भाग होता है, ये नीचे वाला जो भाग होता है सेटलिंग टैंक में जाने के बाद जो नीचे फ्लॉक्स जम जाते हैं ये कहलाते हैं सक्रिय अवयव। अब इस सक्रिय अवयव की थोड़ी सी मात्रा को फिर से वायवीय टैंक में वापस भेज दिया जाता है। तो यहाँ पर आप पाइप लगे हुए हैं, ये पंप बना हुआ है, इसके द्वारा ये फिर से जाएगा निवेश द्रव के रूप में वायवीय टैंक में। क्यों भेज रहे हैं? क्योंकि हमको फिर से वायवीय जीवाणु की आवश्यकता होगी वाहित मल के उपचार के लिए, इसलिए इसे फिर से भेजा जाता है। तो सेटलिंग टैंक में जो सक्रिय अवयव है फिर इसे आगे एक बड़े टैंक में भेजा जाता है जिसे स्लज डाइजेस्टर कहते हैं, जहाँ पर अवायवीय जीवाणु होते हैं और ये अवायवीय जीवाणु क्या करते हैं, वायवीय जीवाणु को अपघटित कर देते हैं और इनके अपघटन से फिर एक बायोगैस का निर्माण होता है और ये बायोगैस का उपयोग ऊर्जा के रूप में होता है। फिर बाकी जो बचा हुआ बहिस्त्राव है जिसे द्वितीयक बहिस्त्राव कहते हैं, इस द्वितीयक बहिस्त्राव को क्लोरिनेशन किया जाता है, इसको और पानी को साफ किया जाता है क्लोरीन डालकर, और फिर इसे बाद में अपशिष्ट अपशिष्ट पदार्थ जब इसमें अपघटित हो जाते हैं तो फिर इसे नदियों में विसर्जित किया जाता है। तो हमारी जो नदियाँ होती है प्रदूषित नहीं होती है। तो यहाँ यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये जो सक्रिय जो स्लज है, जो बना हुआ है, सक्रिय हुए, इसे फिर से पाइप के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो प्राथमिक जो स्लज है, प्राथमिक अवपंक है, द्वितीयक जो अवपंक है, दोनों को आगे एक उपचार के लिए भेजा जाता है और इन पाइप के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस प्रकार से पूरा वाहित मल संयंत्र कार्य कर, करता है, जिसमें प्राथमिक उपचार और द्वितीयक उपचार होता है और अगर फिर भी पानी साफ नहीं होता तो तृतीयक उपचार के लिए भी भेजा जाता है। हम जानते हैं कि बढ़ते हुए शहरीकरण के कारण पहले की तुलना में वाहित मल की जो मात्रा है वो बहुत अधिक बढ़ गई है। इतने सारे वाहित मल उपचार के लिए हमारे पास पर्याप्त वाहित मल उपचार संयंत्र उपस्थित नहीं है। इसलिए क्या किया जाता है कि इन वाहित मल को सीधा ही नदियों में विसर्जित कर दिया जाता है, जिससे जल प्रदूषण हो रहा है, जलजन्य रोग उत्पन्न हो रहे हैं, जो हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन गया है। तो इन जल प्रदूषण को रोकने के लिए पर्यावरण और वन मंत्रालय ने हमारे देश में कुछ योजनाएँ बनाई हैं और इस योजना के तहत हम आज दो योजना की बात करेंगे। एक है गंगा एक्शन प्लान और एक है यमुना एक्शन प्लान। इस योजना के तहत एक बड़ी संख्या में नए वाहित मल संयंत्र का बनाने का प्रस्ताव जारी किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गंगा एक्शन प्लान की। हम जानते हैं कि हमारी गंगा मनुष्यों के क्रियाकलाप के द्वारा बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो गई है। इतनी प्रदूषित हो गई कि वहाँ पर रहने वाले जलीय जीव भी खतरे में हैं। तो इसलिए हम अपनी गंगा को बचाना चाहते हैं। तो ये जो गंगा एक्शन प्लान बना था, ये 14 जनवरी में प्रारंभ किया गया था और इसके कुछ उद्देश्य थे।
उन्नीस सौ छियासी में।
इसका उद्देश्य ये था कि जो गंगा है, इस नदी का पानी को प्रदूषण से छुटकारा मिले, ये इसका एक मेन उद्देश्य था। दूसरा, वाहित मल का सीधा नदियों में विसर्जन न करके पहले इनका उपचार किया जाए और उपचार के बाद ही इस वाहित मल को नदियों में विसर्जित किया जाए ताकि जल की गुणवत्ता में सुधार हो। तीसरा, औद्योगिक अपशिष्ट को भी नदियों में विसर्जित न किया जाए, उस पर रोक लगाई गई। तो ये इसके मुख्य उद्देश्य थे। अब इस उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सरकार ने क्या किया? तो इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए सरकार ने जो रोक लगाई थी, जैसे कि मनुष्यों के द्वारा मल त्याग करना, इस पर रोक लगाई गई थी। मवेशियों का प्रवेश यहाँ पर बंद कर दिया गया था। साथ ही बिना जले शवों को नदियों में डालने से भी रोका गया है, ताकि जो यमुना है, ये हमारी गंगा नदी है, ये सुरक्षित रहे। दूसरा, नदी की जो जैव विविधता है, इसके संरक्षण के लिए समय-समय पर शोध व विकास कार्य किए गए हैं, जिसके कारण इसकी उत्पादकता है जो बढ़ सके। तीसरा, सीवेज ट्रीटमेंट में नई तकनीकी का विकास किया गया ताकि जो उपचार हो वाहित मल का वो और अच्छे से हो, इसलिए नई तकनीकी का विकास किया गया है। इसके साथ ही इस गंगा नदी में रहने वाले कोमल आवरण वाले कछुओं को सुरक्षित संरक्षित रखा गया है और आर्थिक स्थिति हमारी और मजबूत हो, इसके लिए ऊर्जा का उत्पादन के रूप में मीथेन का उत्पादन बहुत अधिक बढ़ाया गया है। तो ये गंगा एक्शन प्लान में किया गया। अब हम बात करते हैं यमुना एक्शन प्लान की। यमुना एक्शन प्लान ये एक द्विपक्षीय योजना है, मतलब ये भारत सरकार के साथ साथ जापान सरकार, इन दोनों के सहयोग से ये योजना पर कार्य किया जा रहा है। तो जापान के सहयोग से चल रही है और जापान ने Japanese bank of international cooperation की सहायता से हमारी आर्थिक मदद की है और इस योजना को पर्यावरण, वन मंत्रालय और भारत सरकार के द्वारा पूरा किया जाना है। अब हम जानते हैं कि दिल्ली के औद्योगिक क्षेत्र में जो यमुना है ये सर्वाधिक प्रदूषित है, क्योंकि लाखों गैलन सीवेज को बिना उपचार के इस यमुना नदी में डाल दिया जा रहा है, जो हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। तो आज हम देखते हैं कि जो गंगा नदी है और यमुना नदी है, इनके शुद्धिकरण की एक जो मुहिम छिड़ी हुई है ये बहुत ही ज़ोरों पर है और हम चाहेंगे कि ऐसे ही बाकी सब नदियाँ जो है ये हमारी प्रदूषित रहित रहे, ताकि हम इन बीमारियों से, इन रोगों से बच सकें।